नमस्कार दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारी सफलता में हमारी सोच और मेहनत का बहुत बड़ा हाथ होता है। हम अपने बारे में क्या सोचते हैं, ये हमारे ज़िंदगी में बहुत मायने रखता है। अगर आपको मेरी इस बात पर यकीन ना हो तो आप एक बार अपनी सोच बदल कर देखिए, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। यही बात समझने के लिए मैं आपको मोटिवेशनल स्टोरी सुनाती हूँ। सोच बदल देगी ज़िंदगी, the real life inspirational short story in Hindi. एक छोटे से गाँव में एक लड़का रहता था। उसके घर की आर्थिक स्थिति बहुत ही कमज़ोर थी, क्योंकि जब वह छोटा था तब उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। उसकी माँ घर घर जाकर बर्तन मांजकर और सिलाई करके किसी न किसी तरह अपने घर का गुजारा करती थी। वह लड़का अक्सर चुपचाप ही बैठा रहता था। एक दिन उसके अध्यापक ने उसे एक पत्र देते हुए कहा, तुम इस पत्र को अपनी माँ को दे देना। उसने घर आकर वह पत्र अपनी माँ को दे दिया। उसकी माँ ने उस पत्र को पढ़कर मन ही मन मुस्कुराने लगी। बेटे ने अपनी माँ से पूछा, माँ, इस पत्र में क्या लिखा है? माँ ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, इसमें लिखा है कि आपका बेटा कक्षा में सबसे होशियार है, इसका दिमाग सभी बच्चों से तेज है। हमारे पास ऐसा अध्यापक नहीं है जो आपके बच्चे को पढ़ा सके, इसलिए आप इसका एडमिशन किसी दूसरे स्कूल में करवा दीजिए। यह सुनकर वह लड़का खुश हो गया और साथ ही साथ उसका कॉन्फिडेंस और बढ़ता गया। वह मन ही मन सोचने लगा, उसके पास कुछ खास है जिसके कारण वह इतना बुद्धिमान है और तेज़ दिमाग वाला है। अगले ही दिन उसकी माँ ने उसका एडमिशन दूसरे स्कूल में करवा दिया। उस लड़के ने मन लगाकर पढ़ाई की और एक दिन अपनी मेहनत के दम पर सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम पास कर लिया। उसकी माँ बूढ़ी हो चुकी थी और एक बीमारी से ग्रसित होने के कारण एक दिन अचानक उसकी मृत्यु हो गई। उस लड़के को अपनी माँ से बहुत ही लगाव था। वह बहुत ही रोया। तब अचानक उसने अपनी माँ की अलमारी खोली और उसके सामानों को देखने लगा। तभी उसकी नज़र एक पत्र पर पड़ी। वह पत्र वही था जो उसके टीचर ने उसकी माँ को देने के लिए दिया था। जब उसने उस पत्र को पढ़ा तो उसके होश उड़ गए। उस पत्र में लिखा था कि आपको यह बताते हुए बहुत दुख है कि आपका बेटा पढ़ाई लिखाई में बहुत ही कमज़ोर है। यह खेलकूद में भी इतना अच्छा नहीं है जिस तरह इसकी उम्र बढ़ रही है, उस तरह से इसकी बुद्धि का विकास नहीं हो रहा है, इसलिए हम इसे स्कूल से निकाल रहे हैं। आपका एडमिशन किसी दूसरे स्कूल में करवा दीजिए, नहीं तो आप घर में रहकर इसे पढ़ाइए। दोस्तों, इस मोटिवेशनल स्टोरी से मैं आपको समझाना चाहती हूँ, जिस प्रकार पत्र पढ़कर उसकी माँ ने अपने बेटी की सोच बदली, ठीक उसी प्रकार आप भी अपनी सोच बदल सकते हैं। मैं आपसे फिर से कहूँगी, हम अपने बारे में क्या सोचते हैं ये हमारी ज़िंदगी में बहुत मायने रखता है। इसलिए कुछ अच्छा सोचिए, पॉजिटिव सोचिए, सोच बदल देगी ये ज़िंदगी।
दोस्तों, मुझे पता है कि आप सबों का समय कितना कीमती है, फिर भी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि एक कमेंट कमेंट बॉक्स पर ज़रूर दें, क्योंकि आपका हर एक कमेंट मेरे लिए एक मोटिवेशनल होता है एक नया स्टोरी बनाने के लिए। थैंक्स. नमस्कार दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारी सफलता में हमारी सोच और मेहनत का बहुत बड़ा हाथ होता है। हम अपने बारे में क्या सोचते हैं ये हमारे ज़िंदगी में बहुत मायने रखता है। अगर आपको मेरी इस बात पर यकीन ना हो तो आप एक बार अपनी सोच बदल कर देखिए, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। यही बात समझने के लिए मैं आपको मोटिवेशनल स्टोरी सुनाती हूँ। सोच बदल देगी ज़िंदगी, the real life inspirational short story in Hindi. एक छोटे से गांव में एक लड़का रहता था। उसके घर की आर्थिक स्थिति बहुत ही कमज़ोर थी, क्योंकि जब वह छोटा था तब उसके पिता की मृत्यु हो गई थी। उसकी माँ घर घर जाकर बर्तन मांजकर और सिलाई करके किसी न किसी तरह अपने घर का गुजारा करती थी। वह लड़का।